और आज मैं अपने कुछ काम से निकला था और मैं अभी रैपिडो से जा रहा हूँ और अभी मैं हन्मान नगर में हूँ, मुझे पाटली पुत्र जाना था मेरा गाड़ी वहाँ सर्विसिंग के लिए दिया हुआ है, तो मैं रैपिडो से जा रहा था था आज और यह देख सकते हो, पटना मेट्रो का काम, मलाही पकड़ी चौक है यह, और यहां से हम लोग मुड़ जाएंगे और इस रस्ते में हलका सा और आगे बढ़ोगे तो आपको मेदानता दिखने लगेगा यह देख सकते हो, और लोहिया नगर पार्क में काफी ज़्यादा भीड था आज और बहुत ज़्यादा पुलिस थे, तो इसे देख के समझ गयते हैं हम लोग कि कुछ VIP मुवेंट होने वाला है, और उसके बाद रास्ते में हम लोगों को बहुत सारा काफला भी मिला तो नियर बाउट दो मंत्री कोई तो आने वाले थे शायद, नितीश कुमार तो उसमें होंगे ही होंगे जिसके चलते हैं ट्रैफिक का हाल आप लोग देख सकते हो, उपर से स्कॉर्ड के साथ गाड़िया निकल रही है अम्बुलेंस फायर ग्रिगेड दोनों साथ में चल रहा है, इसका मतलब कोई फेरी इंपोर्टेंट परसें जा रहा है और आम जन्ता के लिए क्या ही है, क्या ही करेंगे हम लोग जाके कहीं हम लोग का टाइम का कोई कीमत थोड़े है और अब मैं बिधान सवा के पास पहुंच गया हूँ, और यहां से मैं अटल पत के साइड मुड़ूंगा क्योंकि टाटा का सर्विस सेंटर है वहाँ यह देख सकते हो, हर जगा बैनर्स लगे हुए है और अब हम लोग अटल पत पे हैं, इस पे उतना जाम नहीं रहता है लेकिन रॉंग में में आपको लोग मिलते रहेंगे, यहां के लोग गासे ही चलते हैं तो आपको काफी जादा चौकरना होके चल लेगा जरुवत है बहुत लोगों को बुरा लगे गए इसब सुनके कि ऐसा नहीं है यहां कुछ इस्क्यूस दे सकते हो आप, लेकिन फैक्ट यह ही है और यह बिस्प सरेया भवन और यह मैं पहुचिया हूँ टाटा का गिनी मोटर्स का सर्विस सेंटर